हाई फ्रेंट नमस्ते मैं कल्यानी आज एक और नई वीडियो लिखे आई हो आज मैं बना रहे हो पैन फ्राइड मोमो इसको मंचुरियन मोमो भी बोल सकते हैं जिन्होंने अभी तक मेरी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया जरूर सब्सक्राइब करें लाइक करें शेर करें कमेंड करें और बैल आइकन को जरूर दबाए चलिए स्टार्ट करते हैं मैंने पत्ता गोबी छोटा छोटा काट के लिए और इसमें मैंने प्याज भी छोटा और इसमें स्वादनीशार नमक डाल दिया और रिफाइन तिल दो टेवल स्पून जैसे डालूंगी डालके इसको बहुत अच्छा से मिक्स्ट करूंगी मिक्स्ट करके उसके बाद इसमें अध्रक भी डालना जिरूरी है तो अध्रक को कूट के मैं थोड़ा उसको निचोर के उसका रस निकालूंगी देखिए याद रखने लिया इसको कूट लेंगे कूट के इसका हाथ से निचोर के उसका रस डालूंगी इसके अंदर देखिए इस तरीके का बनाना है अब मैदा गुंद लेती हूँ मैदे में स्वादनिसार नमक डाल दिया डालके थोड़ अच्छा से इसको स्रीप पानी से गुंदूंगी और कुछ नहीं डालना है इसमें थोड़ा टाइट टाइट रहेगा मैदे को गुंद के देखिए मैदा गुंद नहीं हो गिया इसको रेष्ट कर लिए पाच मिनिट रग दूंगी अब देखिए इसका छोटा छोटा लोई बना लूंगी मैदे का जितना बराबर आपको मोश चाहिए उसी हिसाब से इसका लोई बना लूंगी तो देखिए ऐसे एक लेके इसको थोड़ी सी मैदा ची रुखके इसको अच्छा से बेल लेना है कर साइट ज्यादा बरानी करना है पतला भी रहता है और इसलिए लोई बिल्कुल छोटा लेना है देखिए जो मैंने बेल के बनाई गोल सा उसके अंदर जो मैंने मोमो के अंदर डालने के लिए मैं मिश्रन बनाई थी उसको डाल के चमत से फिर इस तरीके के बनाना है डिजाइन आप इसी तरीके के भी बना लीजिए पर मैं मुझे ये डिजाइन ज्यादा अच्छा लगते तो इस तरीके का मैं आप लोग को बना के दिखा रही हूं देखिए इस बिल्कुल मोमो का मे आप अच्छा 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 और देखिए मैंने सारा मुवश्य भर लिया अब इसको मुवश्य साचे में डाल के पहले ग्रीसिंग करके डाल के फिर 15-20 मिनिट इसको पानी में ऐसे स्टीम करके पकाऊंगी जैसे मुवश्य नॉर्मली स्टीम करते हैं वैसी करूंगी देखिए हो गया मोमो स मेरा अब देखिए मैंने गाजर काटके लिया ये बेंज सये और यह सिमला मिर्च है और यह प्याज के पत्ते हैं स्प्रिंग अनियन जिसको बोलते है वो और थोड़ी सी प्याज काट के लिया और थोड़ी सी लस्चन करहाई में थोड़ा तेल लिया रिफाइन ओयल है फिर मोमो जो बॉयल की कर रखा है उसको हम मुझे फ्राइए करना है थोड़ा सा फ्राइए कर लूँगी नामी है इसका मौंचुरियन मोमो तो इस बज़े से इसको अच्छा से फ्राइए कर लूँगी बेशक बॉयल भी कर कर लिया हमने इसको उलट पर लटके दिखें ब्राउन करके मैंने फ्राइए कर लिया मोमोस को अब उतार दूँगी अब देखिए कराई में थोड़ी सी तेल ली उसमें गाजर, सिम्बला मिर्च और बिन्स तीनों चीज में ने डाल दिया सबसे पियाज भी डाला कटा हुआ पियाज और लस्षन देखिए सब डालके इसको भूनना है अच्छी तरह से तो यह थोड़ा चाइनीज डिश है इसलिए ज्यादा बॉइल नहीं करना है थोड़ा कच्चा कच्चा रहते हैं सबजी चाइनीज डिश में तो स्वादनुसर नमक यह भी याद रहे हर चीज में हमने नमक डाला उस हो जाए भूना हुआ मोमोज मैंने डाल दिया इसमें सब्जी में पूरे वेज़ेटेवल में डालके अच्छा से इसको मिक्स्ट करूंगी मिक्स्ट करके क्योंकि मोमोज भी पके हुए और उपर से सब्जी भी हमने पका लिए है अब इसमें जाना देर तक पकाने की जुर हो गया तो अभी मैं थोरा सा सोया सोस डाल दूंगी दिए सोया सोस डाल दिया अब चिल्ली सास डालूंगी यह गृण चिल्ली सोस है आप रेट चिल्ली सोस भी डाल सकते है अब देखिए कॉन फ्लॉर डाल दिया जो भी को के रखी थी डाल दिये इसको अच्छा से बुनेंगे पूरा बहुत अच्छा से यह मिक्स्ट हो जाएगा देखिए लास्ट में मैं टॉमेटो सॉस डाल रही हूँ कि इसको भी सॉस को भी अच्छा से भूनके कर दिया देखिए लास्ट में जो मैंने स्प्रिंग अनियन काटके रखा था उसको डाल दिया डालके अब इसको डालते ही तुरंत उतरना है उसको देखिए आभी प्लेटिंग करके टेस्ट कीजिए बहुती टेस्टी बनता है ये बनता है माथनाव चल अनिया जिया आएंग लाद से औगाप सहां है ये तुरूड़ड़ड़ड़ आए आए मिग्सको जगे ये बनता है